हेलो बच्चों, आज हम पाठ का सारांश कर रहे हैं। इसमें हमारा जो आज का पाठ है वह है vidai sambhashan। यह पाठ वायसराय कर्जन जो 1899 से 1904 और 1904 व 5 में दो बार लगातार वायसराय रहे थे। इनके शासन में भारतीयों की स्थिति का खुलासा करता है, वर्णन करता है यह पाठ। यह अध्याय शिव शंभू के चिट्ठे का अंश है। कर्जन के शासनकाल के विकास के बहुत कार्य हुए। उस टाइम पे जो कार्य थे काफ़ी सारे विकास के कार्य हुए, नए नए आयोग बनाए गए, किंतु उन सब का उद्देश्य शासन में गोरों का वर्चस्व स्थापित करना था, यानी अंग्रेज लोग जो थे उनका स्थापित, उन्हें स्थापित करना ये चाहते थे। इस देश के संसाधनों का अंग्रेजों के हित में सर्वोत्तम उपयोग करना था। वो चाहते थे कि अंग्रेज जो हैं उनका हम ज़्यादा से ज़्यादा हित कर सकें। कर्जन के हर स्तर पर अंग्रेजों का वर्चस्व स्थापित करने की चेष्टा की। वे सरकारी निरंकुशता के पक्षधर थे, यानी सरकार पर कोई किसी प्रकार का अंकुश नहीं था। लिहाजा प्रेस की स्वतंत्रता पर उन्होंने प्रतिबंध लगा दिया। प्रेस की स्वतंत्रता क्या होती है? जो न्यूज़पेपर की स्वतंत्रता है उस पर उन्होंने प्रतिबंध लगा दिया। अंततः काउंसिल में मनपसंद अंग्रेज सदस्य नियुक्त कराने के लिए देश विदेश दोनों जगह पर नीचा देखना पड़ा। यहाँ पर लेखक कर्जन को संबोधित करता है और कहता है कि आखिरकार आपके शासन का अंत हो ही गया, अन्यथा आप तो यहाँ के स्थायी वायसराय बनने की इच्छा रखते हैं। इतनी जल्दी देश को छोड़ने की बात आपको व देशवासियों को पता ही नहीं थी। इससे ईश्वर इच्छा का पता चलता है। यानी कि यहाँ पर लेखक ये कह रहा है कि कर्जन का जो बाहर जाना है, उनके अपने देश को लौटना है, उसमें ईश्वर की इच्छा भी शामिल है। आपके दूसरी बार आने पर भारतवासी प्रसन्न नहीं थे। वह सेकंड बार जो कर्जन थे, वो सेकंड बार जो वायसराय बने थे, उससे भारत के लोग खुश नहीं थे और वे उनके जाने की प्रतीक्षा कर रहे थे। लेकिन अब उनके जाने से दुखी हैं। दुखी हैं क्योंकि यह सरल लोगों का स्वभाव बताया है और कहा है कि जो सरल लोग हैं, भारत के लोग हैं, वह बिछुड़ने के समय पर दुखी होते हैं, चाहे व्यक्ति कैसा भी हो। बिछुड़न का समय पवित्र, निर्मल और कोमल होता है और यह करुणा पैदा करने वाला है, यानी दया के भाव पैदा करता है। भारत में तो पशु पक्षी भी ऐसे समय में उदास हो जाते हैं और यहाँ पर लेखक शिव शंभू की गायों का उदाहरण देता है। कहता है कि उनकी दो गायें थी, एक बलशाली थी, दूसरी कमजोर थी।
और बलशाली गाय हमेशा कमज़ोर वाली को टक्कर मारती रहती थी। एक दिन बलशाली गाय को पुरोहित को दान दे दिया गया, परंतु उसके जाने के कारण कमज़ोर गाय दुखी हो गई और उसने चारा भी नहीं खाया। यहाँ पर पशुओं में भी और मानवों में भी दशा का अंदाज़ा लगाना मुश्किल होता है, यानी हमारे पशु भी ऐसे हैं जो विदाई के समय पर दुखी होते हैं। लेखक यह कहना चाहता है लॉर्ड कर्जन की विदाई के समय पर। हमारे देश में कई प्रकार के शासक आए और चले गए, यह तो परंपरा है, परंतु आपका शासनकाल दुखों से भरा था। लॉर्ड कर्जन को कहता है कि उनके शासन में काफ़ी सारी कठिनाइयाँ लोगों को सहन करनी पड़ी। कर्जन ने सारा राजकाज सुखांत समझकर किया था, उसका अंत दुख में हुआ। वास्तव में लीलामय की लीला का किसी को पता नहीं चलता। लीलामय यहाँ पर कौन है? ईश्वर को लीलामय बताया है, भगवान को लीलामय बताया है कि वो जो कार्य करते हैं उसका कोई भी तोड़ नहीं पा सकता, जानकारी नहीं प्राप्त कर सकता है। दूसरी बार आने पर आपने ऐसे कार्य करने की सोची थी जिससे आगे के शासकों को परेशानी ना हो, यानी कि लॉर्ड कर्जन जो सेकेंड टाइम राज्य में आए थे तो उनका ये उद्देश्य था कि अन्य लोगों को, यानी उनके राज्य के लोगों को परेशानी ना हो, परंतु सब कुछ उलट हो गया। आप स्वयं बेचैन रहे और देश में अशांति फैला दी। आने वाले शासकों को परेशान रहना पड़ेगा। लेखक कहता है कि आपका स्थान पहले बहुत ऊंचा था, यानी भारत के लोग उनको अच्छा समझते थे। आज आपकी दशा बहुत खराब है। दिल्ली दरबार में ईश्वर और एडवर्ड के बाद आपका सर्वोच्च स्थान था। लेखक यहाँ पर कहता है कि ईश्वर मानते थे लोग आपको, आपकी कुर्सी सोने की हुआ करती थी, जुलूस में आपका हाथी सबसे आगे होता था और ऊंचा भी होता था, परंतु जंगी लाट के मुकाबले में आपको नीचा देखना पड़ा। आप धीर व गंभीर थे, परंतु काउंसिल में गैरकानूनी कानून पास करके और कन्वोकेशन में अनुचित भाषण दे करके अपनी धीरता का दिवाला निकाल दिया। यहाँ लेखक लॉर्ड कर्जन को क्या उल्हाना दे रहा है कि हम पहले तुम्हारा स्थान काफ़ी ऊंचा था, तुम्हारी काफ़ी इज्जत थी, लेकिन जब से तुमने ये गैरकानूनी कानून बनाया है तो तुम्हारा स्थान जो है वह काफ़ी गिर गया है और तुम्हारी गंभीरता का दिवाला निकल गया है। यानी अब जो लोग, लोगों की नज़रों में तुम धीर गंभीर हुआ करते थे उसकी स्थिति काफ़ी गिर गई है। आपके इस्तीफे की धमकी को स्वीकार कर लिया गया। आपके इशारों पर राजा महाराजा अफसर नाचते थे, परंतु इस इशारे में देश की शिक्षा और स्वाधीनता समाप्त हो गई। यानी कि जो तुमने गलत कानून बनाया है उसके कारण तुम्हारा सब जो किया धरा था वह नष्ट हो गया। आपने देश में बंगाल विभाजन किया, यानी कि बंगाल के दो टुकड़े कर दिए, परंतु आप अपनी मर्जी से एक फौजी को इच्छित पद पर नहीं बैठा सके।
एक फौजी यानी उनकी सेना का कोई लड़का था, फौजी था, जिसको वो किसी पद पर बैठाना चाहते थे और उसके लिए उन्होंने धमकी दी थी, लेकिन उनकी यह इच्छा स्वीकार नहीं हुई थी और इसी कारण उन्होंने उनको इस्तीफा देना पड़ा था। लेखक यह भी कहता है कि आपका मनमाना शासन लोगों को याद रहेगा, यानी तुमने जो बंगाल में मनमानी की, बंगाल का विभाजन किया, वह सभी लोगों को याद रहेगा। आप ऊंचे चढ़कर गिरे हैं, यानी पहले आप बहुत अच्छे पद पर थे, आपकी काफ़ी सम्मान था आपका, लेकिन अब आपके कारणों से आप नीचे गिर गए हैं, परंतु गिरकर पड़े रहना अधिक दुखी करता है। ऐसे समय में व्यक्ति स्वयं से घृणा करने लगता है। आपने कभी प्रजा के हित की नहीं सोची, यानी प्रजा की भलाई कभी भी आपने नहीं सोची। आपने आंख बंद करके हुक्म चलाए, हुक्म चलाए यानी अपनी मनमानी की आज्ञा दी और किसी की भी नहीं सुनी। यह शासन का तरीका नहीं है, यानी कि यह राज्य चलाने का कोई तरीका नहीं है। आपने हर काम अपनी जिद से पूरा किया। कैसर और जार भी घेरने घोटने से प्रजा की बात सुनते थे, यानी कि ये दोनों लोग भी ऐसे थे जो कम से कम घेर घोट कर प्रजा की बात सुन लेते थे कोशिश करने पर। आपने कभी प्रजा को अपने समीप ही नहीं आने दिया, यानी जनता को अपने अपने करीब भी नहीं आने दिया। नादिर शाह ने भी आसिफ जाह के तलवार गले में डालकर प्रार्थना करने पर कत्ले आम रोक दिया था। ना-, नादिर शाह जो राजा था, तानाशाह था, उसने भी ऐसा कर दिया था कि लोगों का कत्ल करना रोक दिया था, परंतु आपने आठ करोड़ जनता की प्रार्थना पर बंग भंग रद्द करने का फैसला नहीं किया। यानी कि जब आठ करोड़ लोग ये कह रहे हैं कि बंगाल का विभाजन नहीं होना चाहिए, तो भी आपने वह बात नहीं मानी। इसीलिए आपका जाना निश्चित है, यानी आप निश्चित ही जाएंगे, परंतु आप बंग भंग करके अपनी जिद पूरा करना चाहते हैं। ऐसे में प्रजा कहाँ जाकर अपना दुख जताए। इससे प्रजा को काफ़ी दुख हुआ, दो टुकड़े होने से बंगाल के। तो ऐसे में आपने बात नहीं मानी तो प्रजा का दुख जो है वह कहाँ जाकर के बताए। जब राजा ही ना सुने तो प्रजा किसे अपना दुख बता सकती है। लेखक यहाँ पर यह कहना चाह रहा है। यहाँ की जनता ने आपकी जिद का फल देख लिया, यानी कि आप जो जिद करते हो, हमेशा अपनी मनमानी करते हो, अपने पद के कारण आप उसका दुरुपयोग करते हो, जिद ने जनता को दुखी किया, आपकी जिद से लोग दुखी हुए, साथ ही आपको भी जिसके कारण आपको भी पद छोड़ना पड़ा।
आप भी दुखी हुए क्योंकि आपको भी अपनी पोस्ट को छोड़ना पड़ा। भारत की जनता दुख और कष्टों की अपेक्षा परिणाम का अधिक ध्यान रखती है। वह दुख से ज़्यादा प्रभावित नहीं होती है, बल्कि उसका रिजल्ट देखती है। वह जानती है कि संसार में सब चीज़ों का अंत है और जनता को भगवान पर विश्वास भी है। वे दुख सहकर भी पराधीनता का कष्ट झेल रहे हैं, यानी हम दुखी भी हैं भारत के लोग और पराधीन भी हैं। पराधीन यानी परतंत्र भी हैं, खुद की स्वतंत्रता नहीं है और उसका भी हमें कष्ट हो रहा है। आप ऐसी जनता की श्रद्धा भक्ति नहीं जीत सके। इतनी अच्छी जनता है, यानी कि दुख झेल कर भी पराधीन रहना पसंद करती है, लेकिन फिर भी आप उनकी श्रद्धा का भाव नहीं जीत सके। उनके मन में आपके प्रति कोई भी श्रद्धा नहीं आई। यह आपकी नाकामयाबी को दिखाता है। कर्जन अनपढ़ प्रजा का नाम एक आध बार लेते थे। यह जनता नर सुल्तान नाम के राजकुमार के गीत गाती है। यह राजकुमार संकट में नरवरगढ़ नामक स्थान पर कई साल तक रहा था और उसने चौकीदारी से लेकर के ऊंचे पद तक काम किया। यह उदाहरण दे रहा है यहाँ पर लेखक कि जो राजकुमार था उसने कई तरह के काम किए, कभी चौकीदार बना, कभी ऊंची पोस्ट पर भी रहा। जाते समय उसने नगर का अभिवादन किया कि वह यहाँ की जनता भूमि का एहसान नहीं चुका सकता, क्योंकि वह अपने संकट के समय यहाँ पर रहा था। और वह कहता है कि मैं जा रहा हूँ, लेकिन यहाँ की जनता का मुझ पर एहसान है। अगर उससे सेवा में कोई भूल ना हुई हो तो उसे प्रसन्न होकर जाने की इजाज़त दें। यानी जो उसने कार्य किया जनता के लिए, जो उसने सेवा की, उसमें कोई भूल ना रही हो तो जनता से वह कहता है कि उसे अच्छे से विदा करे। जनता आज भी उसे याद करती है, यानी जो लोग अच्छा काम करते हैं उन्हें जनता हमेशा याद करती है। यह उदाहरण यहाँ पर राजकुमार का दे करके लेखक दे रहा है। आप इस देश के पढ़े लिखों को देख नहीं सकते हैं। आपसे जो आपने जनता के प्रति कर्तव्य का पालन नहीं किया है उसको जनता कभी भी भुला नहीं सकती है। लेखक कर्जन को कहता है कि राजकुमार की तरह आपका vidai sambhashan भी ऐसा हो सकता है जिसमें आप अपने स्वार्थी स्वभाव और धूर्तता का उल्लेख करें, यानी उसी तरह से आपको भी करना चाहिए जैसे राजकुमार ने किया था। भारत की भोली जनता के प्रति कृतज्ञता व्यक्त करते हुए कह सकेंगे कि आशीर्वाद देता हूँ कि तू फिर उठे। लेखक कह रहा है कि लोगों को आशीर्वाद देना चाहिए आपको कि हम ऊंचे उठें और अपने प्राचीन गौरव और यश को फिर से प्राप्त करें।
मेरे बाद आने वाले तेरे गौरव को समझें। आपकी इस बात पर देश आपके पिछले कार्यों को भूल सकता है। लेखक क्या कह रहा है कि आपने जो एक बहुत ही बुरा काम किया है बंगाल का विभाजन करके, लेकिन अभी भी आप ये कह दें कि मैंने तुम्हारे साथ छल किया है, धूर्तता की है, तो शायद भारत की जनता आपको माफ़ कर दे। लेकिन लॉर्ड कर्जन में ऐसा कोई भी गुण नहीं है। वह अपनी गलती यहाँ पर स्वीकार नहीं कर रहे हैं। जो लेखक उन्हें इंगित कर रहा है कि आपकी धूर्तता को यदि आप स्वीकार कर लेंगे तो भारत की जनता ऐसी है जो आपको माफ़ भी कर सकती है, आपके कार्यों को भूल भी सकती है, लेकिन आप में इतनी उदारता नहीं है, आप इतने लिबरल नहीं हैं कि जनता के प्रति जो आपने बुराई कर दी है, बुरा कार्य किया है, उसको भूलने के लिए आप अपनी उससे क्षमा प्रार्थना करें। आप में इतनी उदारता नहीं है। यह आज का हमारे पाठ का सारांश है। Thank you for watching.